बुलन्दशहर में बहुत सारी समस्याएँ हैं, जिन समस्याओं को लेकर सामाजिक कार्यकर्ता अक्सर लड़ाई लड़ते हुए नजर आते हैं। वहीं हमारे साथ जुड़ने जा रही हैं सामाजिक कार्यकर्ता सावित्री चौधरी। आज इनसे हम बातचीत करते हैं, डीएम साहब से मिलकर आई हैं कि किन किन मुद्दों को लेकर आज मिली थी ये। जी मैम, आपका स्वागत है खबर तहकीकात में।
Thank you.
Ma'am, आप थोड़ा सा बताइए कि किन मुद्दों को लेकर आप डीएम साहब से मिले हैं आज?
हाँ, आज तो मैं स्पेशली जो हमारा एक मेडिकल कॉलेज यहाँ स्वीकृत हुआ है बुलन्दशहर के लिए, तो उसके लिए जो चयनित जगह है कृषि विद्यालय में, कृषि विद्यालय की ज़मीन में से 10 एकड़ ज़मीन लेके और इसको मेडिकल कॉलेज को बनाने का एक इन लोगों ने ज़िले में सोचा है।
हम्म।
तो उसके लिए हम लोगों ने पहले से ही 2016 से ही हम लोग लगे हुए हैं मेडिकल कॉलेज के लिए कि यहाँ भी एक मेडिकल कॉलेज आए। उसके बाद से हम लोगों ने सीएम को, पीएम को, आपके राज्यपाल को, सभी को लेटर दिए, सभी की रिसीविंग हमारे पास है। उसके बाद जब ये स्वीकृत हो गया तो उसके लिए हम ये चाहते, शुरू से ही हमने जो राय दी थी वो दी थी हमने सहकारी नगर की। सहकारी नगर पे 45 साल से जो कताई मिल की ज़मीन है वो बिल्कुल खाली पड़ी है, जो राज्य सरकार की है, जिसको ना अधिग्रहण करने की ज़रूरत है, ना कोई मुआवजा देने की ज़रूरत है, ना ही कोई उसमें कोर्ट केस है। उस ज़मीन में बनाने की वो अठहत्तर एकड़ ज़मीन है। दस एकड़ में और अठहत्तर एकड़ में बहुत बड़ा अंतर है। वो हम इसलिए चाहते हैं क्योंकि जो दस एकड़ ज़मीन कृषि विद्यालय के लिए है वो कृषि विद्यालय था ऑलरेडी। 1921 में अंग्रेज़ों ने कुछ सोचकर शुरू किया होगा कि इस देश के लोगों को कृषि सिखाने की आवश्यकता है, लेकिन यहाँ की नाकारा सरकारों ने 1924 में उसको बंद कर दिया, उस पर ताला डाल दिया। लेकिन हम चाहते हैं जो वर्तमान सरकार है वो इसको वापस कृषि विद्यालय को शुरू करे, जिस देश का 80 परसेंट नागरिक किसान हो, अन्न उगाता हो, गन्ना उगाता हो, गेहूँ उगाता हो, अन्नदाता हो, उसको किसानी सिखाने की आवश्यकता है।
मैम, एक बात बताइए, जैसे कि सरकार ने वो जगह चयनित कर दी है, वहाँ के लिए पैसा भी पास हो चुका है, आप कहाँ कहाँ मिली हैं यहाँ से इस जगह को चेंज कराने के लिए?
उसके ये हम आपके डीएम, एसडीएम, सांसद, विधायक सभी लोगों से हमने सभी को लेटर दिए हैं, आपके मंत्री को भी हमने लेटर दिए, फाइलें हमने कहीं कहीं फाइलें हमने ऊपर तक पहुंचाई हैं। उन लोगों ने कहा है कि हम हमने आपकी फ़ाइल ऊपर तक पहुंचा दी है, लेकिन मुझे लगता है शायद मुख्यमंत्री जी तक ये बात गई ही नहीं है, उनकी नॉलेज में ये बात गई नहीं है, क्योंकि क्षेत्र का जो दूरगामी नुकसान हो रहा है, हम लोगों को इसलिए दुख हो रहा है कि आने वाले टाइम में उसका कॉलेज का विस्तार नहीं किया जा सकता छोटी जगह में।
अच्छा, क्या क्या नुकसान रहेंगे वहाँ अगर बन जाता है और क्या क्या फ़ायदा मिलेगा अगर दूसरी जगह चेंज हो जाती है?
देखिए, छोटी जगह में बनाने का नुकसान ये होगा कि आने वाले टाइम में हम उसको अगर विस्तार करना चाहें, एम्स बनाना चाहें, नहीं बना सकते। हम हेलीपैड बनाना चाहें, जो हमारे ऐसे पेशेंट आएंगे उनको लाने ले जाने के लिए। दूसरा, सिटी वैसे ही कंजेस्टेड है, हम उसको कंजेस्टेड और नहीं करना चाहते हैं। जिस जगह में हम मेडिकल कॉलेज की मांग कर रहे हैं सहकारी नगर में, वो छः विधानसभाओं को जोड़ता है। और दूसरा देखिए, जो वहाँ पे सरकार का कम से कम सौ करोड़ रुपए बच रहा है, और सौ करोड़ रुपए वहाँ पे इन लोगों ने यहाँ पे जो ज़िले के कुछ लोगों से मैं मिली, उन्होंने कहा कि वहाँ पे झगड़ा है, जबकि वहाँ झगड़ा नहीं है। वहाँ के जो मज़दूरों का पीएफ है वो 22 करोड़ रुका हुआ है, वो आज भी देना है सरकार को, कल भी देना है। तो हम चाहते हैं कि उसको देके और मज़दूरों का भी फ़ायदा हो जाए, क्योंकि देखिए मज़दूरों इतने टाइम से लड़ाई लड़ रहे हैं और कम से कम 45 साल से उन लोगों की पहले तो नौकरियाँ चली गई और उनका फंड वंड जिस चीज़ के लिए वो लड़ रहे हैं उनकी भी सुन, सुनवाई होनी चाहिए।
आज डीएम साहब से आप मिले हैं, क्या कहा डीएम साहब?
डीएम साहब ने कहा है कि बिल्कुल हम इसको चेंज कराएंगे और आपकी जो मांग है वो बिल्कुल जायज़ है, क्योंकि जो कृषि विद्यालय जहाँ पे मेडिकल कॉलेज बनाने की बात हो रही है वहाँ पे कृषि विद्यालय वापस शुरू होना चाहिए। वाकई इस देश की जो जनता है, हमारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश की 80 परसेंट जनता किसान है और यहाँ के बच्चों को किसानी सिखाने की आवश्यकता है। उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया और उन्होंने कहा कि बिल्कुल हम इसको इसको वहीं पर बनवाएंगे जहाँ आप चाहती हैं सहकारी नगर में। क्योंकि मैंने जितने भी लोगों से बात की, सांसद से बात की, उन्होंने कहा हम इंडस्ट्री लाना चाहते हैं, विधायक जी से बात कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि नहीं नहीं वहाँ झगड़ा है। मतलब जितने लोगों से बात करें वो नई तरीके की बात बताते हैं, जबकि उसके वहाँ जो मजदूरों के जो नेता हैं उन्होंने बताया कि इसके यहाँ पे आवास विकास के लिए ज़मीन जा रही थी। तो जब झगड़ा कहाँ चला गया था कि जब आवास विकास के लिए वो ज़मीन दी जा रही थी, वो फेडरेशन का झगड़ा है, ज़मीन पे कोई झगड़ा नहीं है।
अच्छा, ये लड़ाई आप कब से लड़ रहे हैं, कब से जा रहे हैं इसको बनवाने करवाने के लिए?
इसके लिए कम से कम 2016 से हम लोग लगे हुए हैं कि एक मेडिकल कॉलेज हमारे यहाँ पे बनना चाहिए। हमारे पास एक एक रिसीविंग हमारे पास रखी हुई है और 17 में जैसे ही मुख्यमंत्री जी ने ये घोषणा की थी कि हम 25 मेडिकल कॉलेज देंगे उत्तर प्रदेश के लिए, तो तभी हमने ये और इस पे आवाज़ तेज़ की थी कि एक कॉलेज हमारे यहाँ भी आना चाहिए और वो आ गया हमारे यहाँ, स्वीकृत स्वीकृति हो गई। तो उसको सही जगह में, उचित जगह में बनाया जाए, ये हमारी
ये आपके प्रयास के कारण यहाँ पर मेडिकल आया, उस आ रहा है अब।
जी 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 हमारे कर्नल साहब हैं, उन्होंने भी काफ़ी इसके लिए प्रयास किया और हम सही जगह नहीं चुनी जा रही है।
जी हाँ, मगर सही जगह नहीं चुनी जा रही है।
दस एकड़ में और अठहत्तर एकड़ में बहुत बड़ा अंतर है। दस एकड़ में जो ये बनाया जाएगा वहाँ देखिए छोटी सी जगह में कुछ नहीं कर पाएंगे हम, आ, उसका विस्तार नहीं हो पाएगा। और वहाँ पे अगर हम बनाए कल को आ, ये जो नर्सिंग कॉलेज भी बना सकते हैं। ए, अभी मैंने बात की तो वो कह रहे हैं हॉस्पिटल, इसकी गाइडलाइन होती है कि हॉस्पिटल के पाँच किलोमीटर के दायरे में, जबकि यहाँ से सिटी जो है सात आठ किलोमीटर पड़ता है, वो सहकारी नगर सात आठ किलोमीटर है। लेकिन वहाँ हम दूसरा भी तो एक हॉस्पिटल बना सकते हैं। क्या एक ही हॉस्पिटल रहेगा? हमारी पॉपुलेशन बढ़ती चली जा रही है। मैं जनसंख्या समाधान फाउंडेशन की भी संस्थापक और राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ, उस पर भी मैं लड़ाई लड़ रही हूँ कि आ, सरकार को सबसे पहले जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाना चाहिए। लेकिन उस उसके साथ साथ आप देखिए जब हमारी पॉपुलेशन इतनी तेज़ी से बढ़ रही है, उसके लिए हमें केवल एक ही हॉस्पिटल बहुत है क्या? दस हॉस्पिटल बनते हैं और सौ की आवश्यकता बढ़ जाती है। तो इसलिए एक हॉस्पिटल अगर और वहाँ पे सहकारी नगर पे एक्स्ट्रा बन जाएगा तो क्या दिक्कत हो जाएगी?
जी अच्छा मैम, थोड़ा बताइए कि अगर जैसे आप 2016 से लड़ाई लड़ रही हैं, अगर आपकी यहाँ मांग पूरी नहीं होती है, जिस तरीके से आप लोगों की हित की लड़ाई लड़ रही हैं, तो कहाँ तक लड़ाई लड़ेंगे आप ये?
जी। नहीं, उसके लिए देखिए हम लोगों ने ये अल्टीमेटम दे दिया है कि ज़िले की जनता, बहुत सारे संगठन है जो हमारे साथ हैं और वो बोल रहे हैं कि बिल्कुल आपकी मांग जायज़ है, हम लोग धरने पर बैठेंगे। और फिर भी अगर उसके बाद सुनवाई नहीं होती है तो हम कोर्ट जाएंगे, कोर्ट का रास्ता हम चुनेंगे।
अपने जनपद से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। अगर आपको हमारी खबरें अच्छी लगती है तो हमारी खबरों को लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें और खबर तहकीकात की हर अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।